नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube के आयुर्वेदिक चैनल में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। और आज दोस्तों हम कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में ज़िक्र करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। कुछ ऐसे खाने, कुछ ऐसे खाद्य पदार्थ जो कि हमें सोने से ठीक पहले नहीं खाने चाहिए, लेकिन हम अक्सर उन्हें खा लेते हैं और जिससे कि हम परेशानी का सामना करते हैं और उसके लिए फिर हमें अलग से दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं कि कौन सी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका हमें इस तरह से रात को सोने से ठीक पहले सेवन नहीं करना चाहिए। और दोस्तों अगर खाना ही है तो आप कोशिश करें कि सोने से तीन चार घंटे पहले खा लें ताकि आपके शरीर को इन चीज़ों को पचाने का पर्याप्त वक्त मिल जाए। तो दोस्तों आइए देखते हैं ऐसी कौन सी कौन सी चीज़ें हैं, इनको हम थोड़ा सा ध्यान रखें और ताकि हमारे शरीर को इस तरह की कोई बीमारी परेशानी महसूस ना हो। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं। ऐसी करीब आठ दस चीज़ें हैं जो कि मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। आप इन चीज़ों का ख्याल रखें, रात को इनका सेवन ना करें और अगर करना ही है तो सोने से काफ़ी पहले कर लें ताकि आपके शरीर को इन चीज़ों को पचाने के लिए समय मिल जाए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप जानते ही होंगे कि हर व्यक्ति के खाने से जुड़ी अपनी अलग आदतें होती हैं, इसलिए कुछ लोग शाम के समय जल्दी खाना खा लेते हैं जबकि कुछ लोग देर से खाते हैं। शरीर पर इन आंतों का आदतों का असर पड़ता ही है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपने रात को जो खाना खाया है उसका सीधा असर आपकी नींद पर भी पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, रात को सोने से पहले आपने जो खाना खाया है यदि ठीक नहीं है तो आपको बहुत ही जल्दी गहरी नींद नहीं आएगी और आपको दिक्कत महसूस होगी। Ayurved में माना गया है कि हमेशा सोने से दो घंटे या उससे पहले खाना खाने से शरीर के लिए ज़्यादा उचित रहता है। खाने के तुरंत बाद सोने से मोटापा बढ़ता है, साथ ही हमारी पाचन तंत्र भी इससे प्रभावित होता है। वैसे अगर सोने से थोड़ी देर पहले कुछ खाया जाए तो वह चीज़ ऐसी होनी चाहिए जो आसानी से पच जाए। सोने से पहले हाई कैलोरी वाला खाना लेने से हार्ट बर्न, मतलब कि जैसे कि आपको छाती में जलन महसूस होती है, जैसी समस्या भी हो सकती है। इसके अलावा कुछ वस्तुएँ ऐसी होती हैं जिनका सेवन सोने से पहले किया जाना शरीर के लिए बहुत अधिक नुकसान पहुंचा सकता है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं खाने की कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जिनका सेवन यदि सोने से पहले किया जाए तो शरीर के लिए नुकसानदायक होता है।
सबसे पहले दोस्तों, पास्ता एक ऐसी चीज़ है जो कि झट से तैयार हो जाता है। ये झट से तैयार होने वाला व्यंजन है, इसलिए कई बार लोग देर रात को पास्ता खाकर सो जाते हैं। लेकिन पास्ता में बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट व अन्य कई ऐसे पदार्थ होते हैं जिन्हें शरीर जल्दी से नहीं पचा पाता है। देर रात इसके सेवन से कब्ज़, हाइपर एसिडिटी जैसी समस्याएँ पैदा हो जाती हैं। और दोस्तों, ज़्यादा मसालेदार खाना, मिर्च युक्त खाना भी रात के समय शरीर में पित्त बढ़ाने का काम करता है। जब मिर्ची को अन्य विशेष घटकों के साथ मिलाया जाता है तो ये बहुत स्वास्थ्यप्रद और लाभकारी होती है, लेकिन अधिक मिर्च व मसाले वाला खाना बहुत हानिकारक होता है और कभी भी रात को सोने से तुरंत पहले ही इस तरह का खाना खाने का सेवन नहीं करना चाहिए। देर रात को मिठाई खाना भी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। मिठाई खाने से दांत तो ख़राब होते ही हैं, मोटापा भी बढ़ता है, साथ ही शरीर पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। नूडल्स में बहुत हाई कैलोरी होती हैं, इसे अक्सर हम सोने से पहले खा लेते हैं, लेकिन इनका सेवन सोने से पहले नहीं करना चाहिए। जब आपको भूख लगती है तो यह एकमात्र ऐसा पदार्थ है जो बहुत जल्दी कम समय में तैयार हो जाता है, लेकिन ये ध्यान रखें कि नूडल्स में कार्बोहाइड्रेट बहुत अधिक मात्रा में होता है जो वसा में बदल जाता है। सोने से पहले नूडल्स खाने से पेट से जुड़ी अनेक समस्याएँ पैदा हो जाती हैं, इसलिए सोने से पहले उच्च वसा युक्त पदार्थ से दूर रहना चाहिए। और दोस्तों, नॉन वेज प्रोटीन और आयरन का बहुत अच्छा स्रोत होता है। यही कारण है कि रात में सोने से पहले इसकी अधिक मात्रा लेने से आरामदायक नींद नहीं आती है। तो नॉन वेज या प्रोटीन की अधिकता वाले खाने भी आपको खाने से पहले ग्रहण नहीं करने चाहिए। ज़्यादा फाइबर वाली सब्जियाँ या खाद्य पदार्थ जैसे ब्रोकली, प्याज, पत्ता गोभी आदि का सेवन रात को सोने से पहले नहीं करना चाहिए। दरअसल इनमें जल्दी ना पचने वाले फाइबर की मात्रा बहुत अधिक होती है। इस वजह से आप बहुत अधिक समय तक पेट भरा हुआ महसूस करते हैं। रात में इन्हें खाने से पाचन तंत्र में फाइबर की गति बहुत कम हो जाती है। इसके कारण पेट फूलने जैसी समस्याएँ होती हैं, जिससे कि आपको नींद आने में भी दिक्कत महसूस होती है। चीज़ और चीज़ बर्गर में अधिक मात्रा में वसा होती है। इस वजह से रात को समय इसे खाने से इसका ठीक से पाचन नहीं हो पाता है। इससे पेट से जुड़ी कई तरह की बीमारियाँ हो सकती हैं। अतः आप कभी भी सोने से पहले चीज़ या चीज़ बर्गर वगैरह ना लें। स्नैक्स, चिप्स आदि का सेवन भी सोने से पहले शरीर को नुकसानदायक, शरीर के लिए नुकसानदायक होता है, क्योंकि इनमें बहुत अधिक मात्रा में मोनोसोडियम ग्लूटामेट होता है। इस, इसके कारण नींद से संबंधित विभिन्न प्रकार की समस्याएँ आ सकती हैं। और दोस्तों, सोने से पहले कभी डार्क चॉकलेट भी नहीं खाना चाहिए। डार्क चॉकलेट में कैफ़ीन और अन्य ऐसे पदार्थ होते हैं जो दिल की कार्य करने की क्षमता को बढ़ा देते हैं, जिसके कारण गहरी नींद नहीं आ पाती है और मस्तिष्क भी शांत नहीं रह पाता है। इसके कारण आपको अच्छी नींद नहीं आ सकती है।
दोस्तों, रात को खाने पर, रात को खाने पर शरीर के लिए पिज़्ज़ा को पचाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि पाचन तंत्र को दिन के समय इसे पचाने के लिए बहुत अधिक मेहनत करनी पड़ती है। तो कल्पना कीजिए, अगर आप शाम के टाइम पिज़्ज़ा खाते हैं और सो जाते हैं तो आपके पाचन तंत्र पर कितनी मेहनत करनी पड़ती, पाचन तंत्र को कितनी मेहनत करनी पड़ती होगी और इसको पचने में दिक्कत आ गई, आएगी तो स्वाभाविक है कि आपको शरीर में भी कुछ दिक्कत महसूस होगी। जबकि ये पाचन तंत्र के आराम का समय होता है, पिज़्ज़ा में चिकनाई बहुत अधिक होती है। इसमें जो घटक होते हैं उनमें बहुत अधिक मात्रा में एसिड होता है, जिसके कारण हार्ट बर्न का खतरा यानी कि जलन का खतरा बढ़ जाता है। तो दोस्तों, ये कुछ ऐसी चीज़ें थीं जो कि मैंने आपसे शेयर की। इनको आप सोने के समय तो बिल्कुल ही ना लें और दिन के टाइम भी कम से कम कोशिश करें इस तरह की चीज़ें, क्योंकि इस तरह की चीज़ों से आपके पाचन तंत्र पर बहुत ज़्यादा बोझ पड़ता है और आपको, आपके शरीर को दिक्कत महसूस होती है। तो दोस्तों, इस जानकारी को जनहित के लिए शेयर ज़रूर करें। आप अपने जितने भी मित्र हैं, यार हैं, दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, आपके सगे संबंधी, आपके शुभचिंतक और आप जिनके शुभचिंतक हैं उनके लिए ये जानकारी ज़रूर उनको बताएं और उनसे शेयर करें। हमारे चैनल को भी दोस्तों लाइक करें, सब्सक्राइबर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा जितना भी हो सके अपने मित्रों के साथ शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।